आंधियाँ सदा चलती नहीं, मुश्किलें सदा रहती नहीं, मिलेगी तुझे मंजिल तेरी, तू जरा कोशिश तो कर। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 12 अगस्त और आज के जितने भी करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूँ। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। इस वीडियो को लास्ट में आपसे करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। आज के वीडियो की PDF फाइल आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, तो उसमें क्लिक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोस को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। जो दोस्त चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में इसी तरह पाँच बजे करंट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। दोस्तों प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा और इसे प्लीज़ सपोर्ट कर दीजिए, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें दोस्तों। आज का पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ वीडियो क्लास तक जरूर देखिएगा। हाल ही में रक्षा औद्योगिक कॉरिडोर यानी रक्षा औद्योगिक गलियारा को किसने लॉन्च किया है? दोस्तों हाल ही में रक्षा औद्योगिक कॉरिडोर को लॉन्च किया भारत की जो रक्षा मंत्री हैं निर्मला सीतारमन जी ने, यानी ऑप्शन है राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों जो भारत की वर्तमान रक्षा मंत्री हैं निर्मला सीतारमन और जो यूपी के वर्तमान सीएम हैं योगी आदित्यनाथ ने 11 अगस्त 2018 को अलीगढ़ में रक्षा औद्योगिक गलियारे की शुरुआत किया इन्होंने। कहाँ पे? यूपी के अलीगढ़ में। आपको स्थान याद रखना है, पूछा जा सकता है कहाँ पे? यूपी के अलीगढ़ में। दोस्तों आपको बता दें कि इस गलियारे को राज्य में रक्षा उत्पादन के लिए विकसित विशेष जोन बनाने के लिए किया गया है। और यहाँ पे आपको बता दें कि इस गलियारे के लिए प्रमुख छह स्थानों की पहचान की गई है, तो आप जान लीजिए एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो प्रमुख छह स्थान कौन कौन से हैं दोस्तों? आगरा, अलीगढ़, लखनऊ, कानपुर, चित्रकूट और झांसी। कौन कौन से हैं? अलीगढ़, लखनऊ, कानपुर, चित्रकूट और झांसी, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है रक्षा मंत्रालय की, तो इससे रिलेटेड आपको सारे फैक्ट बता देता हूँ जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो रक्षा मंत्रालय की स्थापना कब हुई दोस्तों? इसकी स्थापना दोस्तों 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। कब हुई थी रक्षा मंत्रालय की स्थापना? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। और यहाँ पे ये भी पूछा जा सकता है कि वर्तमान भारत के रक्षा सचिव कौन है, यानी डिफेंस सेक्रेटरी वर्तमान में कौन है। और ये क्वेश्चन रेलवे एग्जाम में ही पूछा गया था। तो वर्तमान में रक्षा सचिव संजय मित्रा जी। और यहाँ पे एक फैक्ट आपको बता दूं दोस्तों जो आपके एग्जाम में पूछा सकता है कि भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे? तो भारत के पहले रक्षा मंत्री दोस्तों बलदेव सिंह। कौन थे? बलदेव सिंह। दोस्तों आप बहुत ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको सारे सचिव बता रहा हूँ भारत के जो वर्तमान में सारे सेक्रेटरी हैं आपके रेलवे एग्जाम के लिए बहुत स्पेशल, इसको आप बिल्कुल नोट कर लीजिए, ठीक है। जो वर्तमान में भारत के पीएम के मुख्य सचिव हैं, ये एग्जाम में पूछा गया था अभी रेलवे के 9 अगस्त को। तो वर्तमान में जो भारत के पीएम के मुख्य सचिव है दोस्तों वो है नृपेंद्र मिश्रा जी, ठीक है। कौन है? नृपेंद्र मिश्रा जी। इसके अलावा दोस्तों वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है?
नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर तो वो हैं अजीत कुमार डोभाल। कौन है? Ajit Kumar Doval, national security adviser, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। और वर्तमान में भारत के गृह सचिव कौन है, यानी होम सेक्रेटरी कौन है? तो ये है राजीव गौबा। कौन है? राजीव गौबा वर्तमान में भारत के होम सेक्रेटरी हैं। ये आप बिल्कुल नोट कर लीजिए, आपके एग्जाम में पूछा आ सकता है। और यहाँ पे कंफ्यूज मत हो गए, जो वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष यानी वाइस चेयरमैन है वो राजीव कुमार, लेकिन गृह सचिव कौन है? राजीव गौबा है, ठीक है। और बात करें कैबिनेट सचिव की, कैबिनेट सेक्रेटरी की, तो वो है प्रदीप कुमार सिन्हा जी। कौन है कैबिनेट सचिव? कौन है? प्रदीप कुमार सिन्हा जी। बात करें दोस्तों फॉरेन सेक्रेटरी की, विदेश सचिव की, तो वो है विजय विजय केशव गोखले। विदेश सचिव कौन है वर्तमान में भारत के? विदेश सचिव हैं विजय केशव गोखले। तो ये सारे जो सचिव मैंने बताया है ये बिल्कुल नोट कर लीजिएगा, आपके रेलवे एग्जाम के लिए स्पेशल है, बहुत बार पूछा गया था और उसके अलावा अन्य एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो हाल ही में रक्षा औद्योगिक कॉरिडोर को किसने लॉन्च किया है? तो लॉन्च किया है दोस्तों निर्मला सीतारमन जी, जो भारत की रक्षा मंत्री हैं। वही बात करें योगी आदित्यनाथ की, तो ये हैं यूपी के सीएम, यूपी की राजधानी लखनऊ, यूपी के वर्तमान राज्यपाल है राम नाईक जी। और बात करें राजनाथ सिंह की, तो वर्तमान में भारत के गृह मंत्री हैं, होम मिनिस्टर हैं। बात करें सुषमा स्वराज की, तो वर्तमान में भारत की विदेश मंत्री हैं, ठीक है, विदेश मंत्री हैं। और विदेश सचिव मैंने किसको बताया? विजय केशव गोखले वर्तमान में विदेश सचिव है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है, नोट कर लेना अपने नोट्स में और रिवीजन करते रहना है ताकि आपको याद हो जाए। इसी तरह मैं सारे क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, एक लाइक करके हौसला बढ़ाइएगा और यदि थोड़ा सा भी फायदा होता है तो लाइक कर दिया करिए। और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। आज का आपका प्यार और सपोर्ट दिखना चाहिए। चलिए नेक्स्ट मिशन अभ्यास दो हज़ार अठारह कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो शंघाई सहयोग संगठन पीस मिशन अभ्यास दो हज़ार अठारह दोस्तों कहाँ आयोजित किया जाएगा? रूस में। कहाँ पे? रूस में। देखिए दोस्तों शंघाई सहयोग संगठन पहल के हिस्से के रूप में आपको बता दें कि 22 अगस्त से लेकर 29 अगस्त तक रूस के केंद्रीय सैन्य आयोग द्वारा यह रूस में आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा आपको बता दें कि जून 2017 में एससीओ का पूरा सदस्य बनने के बाद, यानी शंघाई सहयोग संगठन का पूरा फुल मेंबर बनने के बाद भारत की पहली भागीदारी की वजह से एक ऐतिहासिक अवसर होगा। और बता दें दोस्तों कि यह अभ्यास एससीओ सदस्य राष्ट्रों के बहुपक्षीय संबंधों के एक प्रमुख मील का पत्थर है। दोस्तों शंघाई सहयोग संगठन के बारे में आपको बता दें, इससे रिलेटेड कई बार क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में। दोस्तों शंघाई सहयोग संगठन में आठ सदस्य हैं। कितने हैं? ये एक बहुपक्षीय संगठन है। इसमें आठ कंट्रीज कौन कौन से आठ मेंबर्स? चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। आपको बता दें कि इसकी स्थापना हुई दोस्तों 21 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में। कब हुई थी इसकी स्थापना? 21 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में इसकी स्थापना हुई थी। और इसके दोस्तों वर्तमान में जो तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ये है बीजिंग चाइना में, ठीक है, बीजिंग चाइना में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें कि भारत के साथ पाकिस्तान भी जो है दोस्तों एससीओ का पूर्ण सदस्य बन गया था। और आपको बता दें कि आठवें स्थान पर सदस्यता प्राप्त की है। और आपको बता दें सदस्यता के विस्तार के बाद जो एससीओ दुनिया की आबादी का लगभग बयालीस प्रतिशत और जीडीपी का बीस प्रतिशत और भूमिगत बाईस प्रतिशत प्रतिनिधित्व करेगा। शंघाई सहयोग संगठन की स्थापना कब हुई थी? इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को। और सदस्य कितने हैं टोटल? आठ सदस्य हैं। इसमें कौन कौन से हैं?
चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। ठीक है, तो शंघाई सहयोग संगठन पीस मिशन अभ्यास दो हज़ार अठारह कहाँ आयोजित किया जाएगा? ये किया जाएगा रूस में। दोस्तों रूस की राजधानी है मास्को, और मास्को जो बसा है वो मास्कोवा नदी के किनारे बसा है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, रूस किस नदी के किनारे बसा है? तो मास्कोवा। और रूस के जो वर्तमान प्रेसिडेंट है वो व्लादिमीर पुतिन। और रूस आप सबको पता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से दुनिया का सबसे बड़ा देश है। जो एरिया वाइज सबसे बड़ा देश कौन सा है? रूस है। ठीक है, एरिया वाइज बात करें तो सबसे बड़ी कंट्री है रूस है। तो शंघाई सहयोग संगठन पीस मिशन दो हज़ार अठारह कहाँ आयोजित किया जाएगा? रूस में। ठीक है, चलिए अगले दोस्तों, कौन सा बैंक आयरिस स्कैन प्रमाणीकरण सुविधा पेश करने वाला देश का पहला बैंक बन गया है? दोस्तों आयरिस स्कैन प्रमाणीकरण सुविधा पेश करने वाला देश का पहला बैंक बन गया है एक्सिस बैंक। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए दोस्तों, एक्सिस बैंक अपने माइक्रो एटीएम टैबलेट के माध्यम से आधार आधारित लेन देन के लिए आयरिस स्कैन प्रमाणीकरण सुविधा पेश करने वाला देश का पहला बैंक बन गया है। आपको बता दें कि इसे ग्रामीण पंजाब, हरियाणा, गुजरात और आंध्र प्रदेश के आठ शाखाओं में से एक पायलट परियोजना के रूप में चलाया जा रहा है। यहाँ पे बात एक्सिस बैंक की हो रही है तो एक्सिस बैंक से रिलेटेड सारे फैक्ट जो एग्जाम में पूछे जाते हैं बताता हूँ। एक्सिस बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में है। एक्सिस बैंक की वर्तमान सीईओ और प्रबंध निदेशक कौन है, यानी एमडी, वर्तमान चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और एमडी कौन है? शिखा शर्मा है। एक्सिस बैंक की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और सीईओ एमडी कौन है? शिखा शर्मा। दोस्तों आपको बता दें कि जो सीईओ और एमडी हैं ये एग्जाम में पूछा जा रहा है तो इसको आपको याद रखना है। वही बात करें दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक यानी पीएनबी बैंक की, इसकी स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी उन्नीस मई अठारह सौ चौरानवे। कब हुई थी? उन्नीस मई अठारह सौ चौरानवे को। वर्तमान इसके सीईओ और एमडी कौन है पीएनबी बैंक के? वो है सुनील मेहता। कौन है? सुनील मेहता है। वहीं दोस्तों आपको एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूँ पीएनबी बैंक के बारे में। ऐसा पहला भारतीय बैंक है दोस्तों जो पूर्णतः भारतीय पूंजी से प्रारंभ किया गया था। ऐसा भारत का पहला बैंक कौन सा है जो भारतीय पूंजी से प्रारंभ किया गया था? तो वो था दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक। स्थापना कब हुई थी? उन्नीस मई अठारह सौ चौरानवे को। वहीं बात करें दोस्तों H D F C bank की, एच डी एफ सी का फुल फॉर्म क्या है? Housing development finance corporation. वर्तमान इसके सी ई ओ कौन है? तो वो है आदित्य पुरी जी। स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में। एम डी कौन है? आदित्य पुरी जी। ठीक है, और इसका मुख्यालय मुंबई में। बात करें एस बी आई की, एस बी आई दोस्तों इसका मुख्यालय है मुंबई में। वर्तमान चेयरमैन है रजनीश कुमार। और एस बी आई का राष्ट्रीयकरण कब होता है? एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन को। ठीक है, तो कौन सा बैंक आयरिस स्कैन प्रमाणीकरण सुविधा पेश करने वाला देश का पहला बैंक बन गया है? ये बन गया एक्सिस बैंक, यानी ऑप्शन भी राइट है। दोस्तों हाल ही में संस्कृत मंत्रालय द्वारा जारी घाट साहब बनारस किताब के लेखक कौन है? दोस्तों हाल ही में संस्कृत मंत्रालय द्वारा जारी घाट साहब बनारस पुस्तक के लेखक हैं ये डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी, यानी ऑप्शन भी राइट है। देखिए दोस्तों जो संस्कृत मंत्री हैं जो भारत के डॉक्टर महेश शर्मा ने नौ अगस्त दो हज़ार अठारह को इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र नई दिल्ली में तीन किताबें जारी की हैं। पहली किताब है डॉक्टर गुलाब कोठारी की ज्वेलरी, डॉक्टर गुलाब कोठारी कौन सी किताब है? ज्वेलरी। और डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी की है घाट साहब बनारस। कौन सी है? घाट साहब बनारस। इसके अलावा डॉक्टर गौतम चटर्जी की है untold story of broadcasting. Doctor Gautam Chatterjee की कौन सी है? अनटोल्ड स्टोरी ऑफ ब्रॉडकास्टिंग। ठीक है, तो हाल ही में संस्कृत मंत्रालय द्वारा जारी घाट साहब बनारस पुस्तक के लेखक कौन है? ये डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी। और वर्तमान में भारत के संस्कृत राज्य मंत्री कौन है? डॉक्टर महेश शर्मा है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, पर्यावरण वन्यजीव के लिए एकल खिड़की हब परिवेश पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आपको बता दें इसका राइट आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी जी, यानी ऑप्शन ए राइट है। देखिए दोस्तों, जो मोदी जी ने डिजिटल मंच पर्यावरण एकल विंडो हब परिवेश प्रथम सक्रिय और उत्तरदायी सुविधा शुरू की है। बता दें कि यह पर्यावरण मंत्रालय की एक पहल है। इस पोर्टल के माध्यम से दोस्तों वन और जलवायु से संबंधित मुद्दों के लिए पर्यावरण मंजूरी आसानी से की जाएगी और उन्होंने पहली परियोजना को मंजूरी दी जिसे ओडिशा में परिवेश के माध्यम से बनाया जा रहा है। तो पर्यावरण वन्य जीव के लिए एकल खिड़की हब परिवेश पोर्टल किसने लॉन्च किया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। ठीक है, चलिए अब देख ले दोस्तों कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था हाल ही में राज्यसभा के नए उपसभापति कौन बन गए हैं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो हाल ही में राज्यसभा के नए उपसभापति बन गए हैं हरिवंश नारायण सिंह, इनके स्थान पर पीजे कुरियन के स्थान पर पहले से पहले थे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट था, लगभग सभी लोगों ने इसका राइट आंसर दिया था। अब देख ले दोस्तों आज का सवाल, आज का क्वेश्चन है एशियाई खेल 2018 के उद्घाटन समारोह में भारतीय टीम के ध्वजवाहक कौन होंगे? एशियाई खेल 2018 के उद्घाटन समारोह में भारतीय टीम के ध्वजवाहक कौन होंगे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। बहुत कम लोग कमेंट करते हैं दोस्तों, मैं आपके साथ इतनी मेहनत करता हूँ लेकिन आप लोग कमेंट करने में कंजूसी करते हैं। लगभग पाँच से छः हज़ार स्टूडेंट कमेंट करेंगे, प्लीज़ कमेंट करेंगे, उसके साथ साथ पूरी डिटेल लिखेंगे। एशियाई खेल का स्थापना कब हुई थी, प्रारंभ कब हुआ था, अगला एशियाई खेल कब कहाँ हुआ, पिछला कहाँ हुआ, अगला कहाँ होगा, ये सारी चीज़ें आप लिखिए, क्योंकि मैं आपको सारी जानकारी देता हूँ तभी तो मुझे पता चलेगा कि मैं जो जानकारी दे रहा हूँ वो सार्थक हो रही है या नहीं हो रही है। ठीक है, और उसके साथ साथ आपने कल की करंट अफेयर्स की वीडियोस देखी होगी तो आंसर पता होगा, नहीं देखी तो यहाँ पे प्ले होगी, आप देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और आप हमारे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन फॉलो जरूर कर लीजिए, वहाँ पे बहुत सारे अपडेट्स आपको मिलते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो, प्लीज़ वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज़ करिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो, जय हिंद, वंदे मातरम।